2003 में पद्मश्री और 2014 में पद्म भूषण से इस गीतकार को नवाजा गया था। लेकिन पिछले काफी दिनों से वो चर्चा में है क्योंकि दो अभिनेत्रियों और एक गायिका ने उन पर यौन शोषण का आरोप लगाया है, जिसके चलते अब उन्हें एक और सम्मान मिलने वाला था, जिसके लिए उन्होंने मना कर दिया है। ये सम्मान है ओएनवी और मैं बात कर रही हूँ तमिल गीतकार वैरामुथु की। जी हाँ, वैरामुथु पर आप सभी जानते हैं कि दो अभिनेत्री और एक गायिका ने यौन शोषण का आरोप लगाया था। अब उनको ओएनवी पुरस्कार मिलने वाला था, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि मैं ये पुरस्कार नहीं लूंगा और जो तीन लाख रुपए की राशि उन्हें मिलने वाली थी पुरस्कार में, वो केरल राहत कोष में डाल दी जाए। तो ये बहुत बड़ा पुरस्कार है और ये पुरस्कार ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित मलयालम कवि दिवंगत ओ एन वी कुरूप की स्मृति में दिया जाता है। लेकिन कुछ दिनों पहले जो है, जो दो अभिनेत्रियां हैं उन्होंने और एक गायिका ने उन पर आरोप, आरोप लगाया था। वैरामुथु ने कहा कि मुझे पता चला है कि बदले की भावना रखने वाले लोगों के हस्तक्षेप के कारण पुरस्कार पर पुनर्विचार किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इसलिए मैं केवल विवादों के बीच पुरस्कार प्राप्त करने से बचना चाहता हूं। तो अभिनेत्री पार्वती और गीतू ने उन पर आरोप लगाया था। साथ में गायिका चिन्मयी श्रीपदा ने भी वैरामुथु पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था, जिसके बाद अब उन्होंने इस पुरस्कार को लेने से मना किया है और कहा है कि मैं नहीं चाहता कि लोगों का दबाव हो और जो ज्यूरी है वो दोबारा अपने डिसीजन पर पुनर्विचार करे, तो बेटर होगा कि ये पुरस्कार मुझे चाहिए ही नहीं और जो राशि मुझे मिलने वाली थी वो केरल राहत कोष में डाल दी जाए।